बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। मान्यवर कांशीराम साहब कहा करते थे कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। दरअसल वो चाहते थे कि जो आरक्षण है या तमाम जो जिन चीज़ों का बंटवारा होना चाहिए, तमाम चीज़ों का बंटवारा जनसंख्या में जितने लोग जिस जाति के हैं उसके हिसाब से उनको दे दिया जाए, तो सारा जो झगड़ा है आरक्षण का या तमाम जो जो वितरण का जो झगड़ा है वो सारा खत्म हो जाएगा। उनके सुझाव बहुत ही शानदार थे, बहुत बेहतर थे और इसी के आधार पर उनकी सरकार बनी थी बसपा की जब उत्तर प्रदेश में, तब उन्होंने ये प्रयास किया था कि लोगों को उनकी आबादी के अनुसार जो है आरक्षण दिया जाए। अब हुआ यूं कि जब केंद्र सरकार ने ईडब्ल्यूएस के नाम पर ब्राह्मणों यानी कि सवर्णों को जब ये आरक्षण देने की व्यवस्था की, जिसमें 10% उन्हें आरक्षण दिया गया, तब बहुत सारे लोग इसके खिलाफ गए और तमाम सारे लोगों ने, कई जो राजनीतिक राजनीतिक जो दल हैं उन्होंने इसकी खिलाफत भी की, लेकिन बसपा ने इसका समर्थन किया और कहा कि ठीक है 10% उनको दे दिया जाए। हालांकि सवर्णों की आबादी अब तक ये माना जाता रहा है कि 3% ही है, तो ये उनकी आबादी के अनुसार ज़्यादा हो गई। तो ठीक है, इसके इसका जब उन्होंने समर्थन किया तो उन पर भी ये उंगलियां उठी कि भाई आप मान्यवर कांशीराम के जो विचारों से चलते हैं, लेकिन फिर भी आप जो आबादी के इससे ज़्यादा का जो उनको दिया जा रहा है आप इसका समर्थन क्यों कर रहे हैं। अब बात बहुत सारी बढ़ी, इसके बाद ये कोर्ट में भी गया मामला और सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको सही कह दिया कि ठीक है, ये बिल्कुल सही दिया जा रहा है, 10% जो आरक्षण है वो सवर्णों को सही दिया जा रहा है, ये ठीक है, कोई इसमें कोई गलत नहीं है। अब इसका असर ये हुआ कि जो पचास प्रतिशत का जो उनका खुद का लगाया हुआ जो बैन था कि आरक्षण 50% से ज़्यादा न हो, ये टूट गया। और इसके टूटने का सही फ़ायदा अगर किसी ने उठाया तो कुछ राज्य सरकारों ने उठाया, जिसमें सबसे पहले हम इसे कह सकते हैं, हालांकि तमिलनाडु जो सरकार है उन्होंने तो 10% आरक्षण देने से साफ इनकार कर दिया सवर्णों को और उन्होंने नहीं भी दिया, लेकिन जो झारखंड सरकार है उन्होंने अपने आरक्षण की सीमा बढ़ा दी और इसका फ़ायदा जो है एस सी एस टी के लोगों को तुरंत दे दिया। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ सरकार ने भी आ, सबसे पहला जो काम किया वो कि आबादी के अनुसार आरक्षण देना शुरू कर दिया। अब आप इसको बहुत बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, क्योंकि उन्होंने आबादी के अनुसार छत्तीसगढ़ में जो सवर्णों का जो EWS आरक्षण है वो सबसे कम कर दिया, 4%, यानी कि अगर आबादी राज्य में 4% है तो 4% दी जाएगी। और इस तरह से छत्तीसगढ़ सरकार ने राज्य में आरक्षण का गणित बदल दिया, उसको आबादी के अनुपात के आसपास ले जाने की कोशिश की है।
राज्य विधानसभा ने आम राय से दो विधेयक पारित किए हैं, जिनके लागू होने के बाद राज्य की सरकारी नौकरियों में, शिक्षा संस्थानों में कुल आरक्षण छिहत्तर प्रतिशत हो जाएगा। इन विधेयकों के मुताबिक राज्य में ईडब्ल्यूएस को उनकी जनसंख्या के अनुसार चार प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा और एसटी को बत्तीस प्रतिशत, obc को सत्ताईस प्रतिशत और एससी को तेरह प्रतिशत। इधर झारखंड विधानसभा ने भी राज्य में कुल आरक्षण सतहत्तर प्रतिशत कर लिया है। इन विधेयकों के कानून बनने से राज्य में एसटी आरक्षण 26 प्रतिशत से बढ़कर 28 प्रतिशत हो जाएगा, obc आरक्षण 14 से बढ़कर 27 प्रतिशत और एससी आरक्षण 10 से बढ़कर 12 प्रतिशत हो जाएगा। राज्य में EWS आरक्षण को 10 प्रतिशत ही रखा गया है। अब इसका असर ये हुआ कि कर्नाटक की बीजेपी सरकार भी अब आरक्षण की सीमा 50 प्रतिशत से बढ़ाकर छप्पन प्रतिशत कर रही है, जिसमें एससी एसटी को उनकी आबादी के अनुसार आरक्षण दिया जा रहा है। ये हम कह सकते हैं कि ये अच्छा असर है एक तरह से, और उन्होंने भी अब फैसला कर लिया कि जो एस सी एस टी आबादी है जो राज्य राज्य में कर्नाटक राज्य में, उनको उनकी आबादी के अनुसार आरक्षण दिया जाएगा। तो ये एक एक तरह से हम इसे अच्छा संकेत कह सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में जो राज्यपाल हैं, जो कि केंद्र सरकार की एक तरह से प्रतिनिधि हैं, उन्होंने इस आरक्षण पर रोक लगा रखी है और उन्होंने इस पर सवाल खड़ा कर दिया है। हालांकि दिलीप मंडल जो वरिष्ठ पत्रकार हैं वो ये लिखते हैं कि आ, किसी भी विधेयक पर जो पारित हो चुका है उस पर जो राज्यपाल हैं या तो उस पर संस्तुति दे सकती हैं या फिर उसको पुनर्विचार के लिए सदन में वापस भेज सकती हैं, लेकिन उस पर सवाल खड़ा नहीं कर सकती। अब उन्होंने सवाल खड़ा कर दिया है और इस प्रकार की सवाल खड़ा करने का जो भी उन्हें सलाह दे रहे हैं, अगर वो सलाह दे रहे हैं, उनके सवर्ण सलाहकार ये सलाह दे रहे हैं, तो उससे उन्हें समझना चाहिए कि ये गलत सलाह उन्हें दी जा रही है। हालांकि इस पर आपका क्या कहना है, आप भी अपनी बात कहें, लेकिन एक तरह से ईडब्ल्यूएस का जो लागू होना है या एक तरह से जिस तरह से आ, सुप्रीम कोर्ट ने इसे वैध करार दिया है, तो इससे तमाम राज्य सरकारों के लिए ये एक तरह का अवसर भी खुल गया है कि वो अपने राज्यों में आबादी के अनुसार तमाम लोगों को आरक्षण दे सकते हैं। इसमें ज़्यादा फ़ायदा एससी, एसटी और obc का हो सकता है। अब इसके लिए तमाम लोगों को मांग उठानी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।